दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकार देने वाले हैं देवी एहला विश्विध्याला इंदौर इस्टेट इनवर्शिटी में अगर आप प्रवेश लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है इसकी प्रवेश प्रिक्रिया प्रम्ब हो चुकी है यानि इसके ऑनला मेरिट बेस पर भी प्रवेश ले सकते हैं तो यहाँ पर दोनों टाइप से आविदन हो रहे हैं तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे इंटरेंस एक्जाम से होने वाले जो आपका सेलेक्शन होने वाला है या इंटरेंस एक्जाम के माद्धन से आप प्रवेश ले सकते हैं तो इसका online आविदान आपको कैसे करना है, इसकी information क्या है और जो non-interns exam का जो प्रवेश है उसके लिए हम आपको दूसरा वीडियो अलग से देंगे जिसकी description में हम आपको link भी दे देंगे, वहां से आप देख सकते हैं, तो यहां पर अगर आप डेवी अहला वि करते हैं, यहां पर हमारे पास admission notification आजाता है, इस option में जो है यहां पर आपका NTA याई नेशनल टेस्टिंग एजनसी जो है यहां पर आपका entrance exam लेती है, तो इस माध्धन से आप प्रवेश ले सकते हैं, इसमें कौन-कौन से course हैं, तो यहां पर सबसे पहले आप यहां पर option पर किलिक कर पीडियेप खोल सकते हैं, और पीडियेप खोल कर यहां पर देख सकते हैं, यहां पर admission notice है, जिसमें कौर्स दिये गए हैं, जिसमें तीन ग्रॉप हैं, यहां पर post graduation के लिए जिसमें आप MBA का कौर्स कर सकते हैं, इसके बाद ग्रॉप B में यहां पर 12th pass B.A. L.L.B. 5-year है, B.A. Honors 3-year है, M.S.C. Electronics Media 5-year है, B.A. Mass Communication Journalism 3-year का कौर्स है, इसके बाद ग्रॉप C में जो है, M.C.A. 5-year, M.T.E.C., M.T.E.C. और इसके अलावा जो है, V.Pharma, MBA, M.T.E.C. Electronics का जो यहां पर कौर्स है, इसके अलावा यहां पर आप B.A.C. Honors जो है, यहां पर कर सकते हैं, तो यहां पर B.A.C. Electronics Computer Science Mathematics है, यहां पर B.A.C. Electronics Physics Mathematics है, 3-year का कौर्स है, तो यहां पर कौर्सों की डिटेल आप यहां पर PDF डा सकते हैं, टाउनलोड कर, PDF पढ़ने के बाद ही, आप ऑनलाइन आविदन करें, ऑनलाइन आविदन की जो स्टार्टिंग डेट है, वो 20 जुलाई, यानि 20 जुलाई से आप आविदन स्टार्ट हो चुके हैं, और 9 अगस्त 2021 की तक आप ऑनलाइन आविदन कर पाएंगे, यह से आपको कोर्स यहां भी दिये गए हैं, तो आप पूरी इंफर्मिशन के साथ आविदन करें, यहां पर आप देख सकते हैं, और इसके साथ साथ यहां पर ऑनलाइन आविदन करने की जो डेट है, वो 20 जुलाई 2021 से आविदन स्टार्ट हो चुके हैं, और ऑनलाइन जो अं 500 का पेमेंट यहां पर करना होगा, इसके बाद यहां पर NRI के लिए जो है 5000 का पेमेंट यहां पर करना होता है, तो यहां पर डाउनलोड एडमेट कार्ट डाउनलोड करने की जो डेट है, वो 17 अगस्त 2021 बताई गया है, 17 अगस्त 2021 तक आप अपना एडमेट कार्ट डाउनल मिनिट Greef Press में आपका बार आपका यहां पर चलेगा है यहां पर आपको दस के ग्यारा और तीन से चार जुए ओ पर का यहां पर टाइंब है और यहां पर यहां हैं क्जांग सेन्टर कहां इसकी इनिफमिशन वो 12 सितंबर 2021 को यहाँ पर अनाउंस कर दिया जाएगा जिसकी वेबसाइड यहाँ पर दी गई है अब यहाँ पर एक्जाम सेंटर कहा कहा बनने वाले हैं इसकी जानकारी भी देख लेते हैं तो इसके जो एक्जाम सेंटर हैं वो निव दिल्ली, प्रियागराज, इलहाबाद, कोटा, अहम्दाबाद, नाकपूर, कोलकाता, रायपूर, बिलासपूर, इंदौर, भोपाल, गौालियर, जवलपूर, उर्जेन, सतना, इसके बाद खंडवाज, जावगा, रतलाम, खरग होन, मंदसौर, धार, चिंदवारा, और सागत, तो यहाँ पर बाइस जो है एक्जाम सेंटर यहाँ पर बनाए जाएगे, जहाँ पर इंट्रेंस एक्जाम आपकर लिया जाएगा, अब आप ऑनलाइन आविदन कैसे कर पाएंगे, तो ऑनलाइन आविदन करने के लिए, हम यहाँ पर पहुंचने के लिए आप जो है नीचे देख सकते हैं, डी ए, बी, यूजी और पीजी दो आप्सन आपको देख जाते हैं, हम ग्राजुशन का जो रिजिस्ट्रीशन करके आपको बताने वाले हैं, तो यहाँ पर चार आप्सन देख जाती हैं, सबसे पहले और इनफरमिशन भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पर फीज पेमेंट की जो है इनफरमिशन है 15 रोप पेमेंट आपको यहाँ पर करना होगा, जो आपको अपना फोटो और सिगनेचर अपलोड करना है, वो जेपीजी में अपलोड करना है, फोटो की जो साइज है वो दस से 200 के और साइज है वह चार से 30 के भी होना चाहिए फोटो आपका कलर कलर में फोटो होना चाहिए वाइट बैक्डाउंड और जो सिगनेचर है वो ब्लू ब्लैक पैन से पाइट पेज पर जो है आपको सिगनेचर करने होंगी इसके बाद यहां पर हम आगे चलते हैं हम क्लिक करते ह नाम लिखते हैं यहां पर फादर स्नेम मदर्स नेम यहां पर डेट अब बर्थ यहां पर एक आइडेंटी सेलेक्ट करना है हम पैं काड़ वोटर आड़ी रासन काड़ आधर काड़ एनी अधर डाकुमेंट्स जो हैं आपके कलिक कर सकते हैं अगर आप यहां पर आधर लिखना है मोगाल लंबर आपको यहां पर दोवारा लिखना होगा इसके बाद यहां पर हम नेशनल टी सेलेक्ट करते हैं इंडियन यहां पर आपको कंट्री नेम सेलेक्ट करना होगा कंट्री नेम में आपको जो है यहां पर एड्रेस डिटेल सबसे पहले आपको यहां पर एड्रेस डिटेल लिखना होगा आपका एड्रेस लिखना होगा यहां पर आपको लोग जो है अपना तहसील यहां पर लिख सकते हैं यहां पर आपको जो है बिलेज एजिटी का पता लिखना है तो पूरा पता आप और present address sam है तो आप इस option पर click कर दें तो यहाँ पर automatic फिल हो जाता है इसके बाद आप यहाँ पर password बना सकते हैं password आप बना पाएंगे यहाँ पर आपको password बनाना है वो आप अपने हिसाब से बनाए और इसके बाद यहाँ पर security pin आपको लिखना होता है तो हम यहाँ पर website लिखते हैं website में हम यहाँ पर जो है कुछ भी डाल देते हैं जैसे कि हम MP online डाल देते हैं या जो भी आप डालना चाहा है वो डाल सकते हैं इसके बाद यहाँ पर एक एफचा code लिखना है यहाँ पर सभी जानकारी आपको चेक कर लेनी है अगर सभी जानकारी सही है तो इन option पर आप जो है click कर सकते हैं click करने के बाद आपको जो है submit button का option पर click करना जैसे submit button का option पर click करेंगे आपका जो आभिदन है वो next process में पहुंचेगा आपके application फॉर्म भाड़ना होता है तो यहाँ पर हम जैसे ही confirm करते हैं तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं application नमर मिल जाता है यहाँ पर हम नीचे चलते हैं पूरी information है registration आपका complete हो जोगा है application image upload or payment करना है तो यहाँ पर हमारा application नमर हमें मिल गया है हमें जो है सबसे पहले complete application form यहाँ पर करना होता है complete application form के option पर हम click करते हैं तो यहाँ पर इस टाइक से page खुलता है यहाँ पर हमें select करना होता है कि आप मद्बर इसकी नवासी है तो yes करें नहीं है तो no करें यहाँ पर category select करना है तो हम यहाँ पर category select कर लेते हैं your journal OBC तो OBC सेलेक्ट करेंगे, सबकास्ट में यहां पर आपको, अगर आपके पास सबकास्ट है तो ठीक है, नॉन कर दें, इसके बाद यहां पर आप वेकलांगे हैं, तो यहां पर नहीं है, तो नो कर सकते हैं, इसके बाद आपको यहां पर जो हैं जो हैं गरायमिन चेतर से हैं, आप सहीरी चेत्रे से हैं तो हम ग्राइमिन चेत्रे से हैं तो रूलर सेलेक्ट करेंगे इसके बाद यहां पर कोविड वैक्सी नेशेड यहां पर वैक्सीन लग चुकी है तो यहां पर हम नो कर देते हैं तो यहां पर अगर वैक्सीन लग चुकी है तो यहां पर आपको एक् यहां पर चार एक्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करने हैं तो जो भी आप एक्जामिनेशन अपने पास हैं और जो सेलेक्ट करना चाहते हैं वो यहां पर आप सेलेक्ट कर पाएंगे तो चार एक्जामिनेशन सेंटर आप यहां से सेलेक्ट कर दे हैं हमें चार एक्जामिनेश खेत रहे तो हम ग्रामीर सेलेक्ट करेंगे यहां पर आपको कौन से बूर्ड से आपने जो है यहां पर पास किया है तो हमने मदद प्रेस से ही पास किया है इसके बाद यहां पर कब पास किया है तो 2018 यहाँ पर हम select कर देते हैं इसके बाद यहाँ पर्सेंटेज लिख देते हैं इसके बाद यहाँ पर जो है हम कितने marks इनको मिली है तो 450 कितने मैसे मिली है तो यहाँ पर total marks हम यहाँ पर लिख देते हैं total percentage आपका यहाँ पर निकल के आ जाता है यहां पर हमें रॉल लंबल लिखना है तो रॉल लंबल लिख देते हैं यहां पर हमें स्कूल का नाम लिखना है तो इस्कूल का नाम और एड्रेस लिखना है तो यहां पर हम लिख देते हैं यहां पर जो है इस टाइप से जो है हम एड्रेस लिख देते हैं तो यहां पर हमें टॉयल्ट किन में जडे हैं तो अगर आपका रजल्ट टुका हुआ है तो जनी अभी डजल्ट नहीं आया है तो आप पेरिंग लिखेंगे यहां पर हम जो है subject select कर देते हैं कि subject से हमने बार भी की है PCB यहां पर हमें जो है ruler इसके बाद यहां पर board select करना है तो हम मदद्देश select करते हैं इसके बाद यहां पर आपको कुछ नहीं भरना है इसके बाद यहां पर आपको school का नाम लिखना है तो यही school का नाम उठा के जो है यहां पर कर देते हैं इसके बाद यहां पर select group A B C जो भी है तो यहां पर आप graduation करना चाहते हैं तो आपको subject में जाकर देखना होगा B group में कौन से subject हैं C group में कौन से subject है या फिर दोनों में आप कोई भी करना चाहते हैं तो यहां पे जैसे की हम BSc करना चाहते हैं तो हम गूर्प C Hautsy करते हैं हम आखे हम सब्सक्राइब चाहते हैं आखे हैं यहां पे आखे में यहां पर BSc करना चाहते हैं यहां पर Landes qualification क्या है पर टेइठें वीश दीविए से कम पड़े हैं तो यहाँ पे 10th लिखें यहाँ पे आपकी पता क्या करते हैं वो आपको यहाँ पे लिखना है इसके बाद यहाँ पे आपके जो फादर है उनकी इंकम कितनी है इसके बाद यहाँ पे आपकी मदर कहां तक पड़ी हुई है आपकी माता क्या करती है इसके बाद यहाँ पे उन डाल देते हैं इसके बाद हम पूरा यहां पर संमिट करते हैं घिसा ही करेंगे तो यहाँ पर अब हमें होने के लिए प्रेट को क्लिकibenता है और फिर से यहां पर akapार पास हैं आपने के बाद हम यहां पर कलिक कर रहेंगे आपको हैं कर देना है जैसे ही payment हो जाता है आपका आविदन सम्मिट हो जाता है और इसकी जो information है वो पूरी यहाँ पर PDF में दी गई है इस PDF को download करें date आप note कर लें उस date में आपको admin card निकालना है exam देना है और अगर आप बेना इंटरेंस exam के previous लेना चाहते हैं तो उसका भी हम आपको दूसरा वीडियो दे चुके हैं उस वीडियो में आप जो है जानकारी देख सकते हैं धन्यवाद